Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है because काफ़ी टाइम के बाद supreme court की तरफ से लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज का अपडेट आ चुका है। किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, हर एक चीज़ को यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे। आपने वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना है because proper screen share करके मैं आपको बताने वाली हूँ कैसे आपको इसके लिए अप्लाई कर लेना है, क्योंकि जॉब अपडेट आपको कोई भी बता देता है लेकिन अप्लाई का कोई भी आपको प्रॉपरली नहीं गाइड करता है किस तरीके से अप्लाई करना है। तो यहाँ पे मैं आपको प्रॉपर स्क्रीन शेयर करके बताने वाली हूँ, आपने वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना है और चैनल को आपने सब्सक्राइब जरूर करना है और बेल आइकन को साथ में जरूर प्रेस करना है ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इसके अलावा और भी काफ़ी सारे अपडेट आ चुके हैं। इससे पहले मैंने चैनल पर पोस्ट ऑफिस की वीडियो अपलोड की है जिसमें रिजल्ट को लेकर लेटेस्ट अपडेट आ चुका है। चैनल पर आपको सेकंड नंबर पर वो वीडियो मिल जाएगी, अभी जाकर उसको भी आप चेक कर लेना क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट है आप में से जिन्होंने उसके लिए अप्लाई किया हुआ है। इसके अलावा जो वैकेंसीज आई है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com पर विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। लिंक वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है, आप देख भी पा रहे हैं। अगर आप इसको गूगल पे टाइप करेंगे तब भी फर्स्ट नंबर पे आपको हमारी ऑफिशियल साइट मिल जाएगी। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए बात करेंगे supreme court ऑफ इंडिया की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, हर चीज़ को स्टेप बाय स्टेप हम कवर करेंगे। काफ़ी सारे कैंडिडेट के मॉर्निंग से कमेंट्स आ रहे थे कि एट्थ, टेंथ, ट्वेल्थ ग्रेजुएट हर कोई क्या अप्लाई कर सकता है, तो सारी चीज़ों का आंसर आपको इसी वीडियो में मिलने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कर देना, आपका एक लाइक मोटिवेट करते हैं आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। बात करें हम यहाँ पर supreme court ऑफ इंडिया की लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में। इसके बारे में आप सारे अवेयर होंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट की ये वैकेंसीज रहती हैं। आप इंडिया में किसी भी सिटी या फिर स्टेट से बिलोंग करते हैं, एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात ये आपकी परमानेंट Government Job रहने वाली है। एज अ फ्रेशर काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। सैलरी की अगर हम यहाँ पे बात करें, काफ़ी बढ़िया सैलरी आपको यहाँ पे इन हैंड पे की जा रही है, जो कि आपकी 35,000 से 63,000 तक आपकी सैलरी रहने वाली है। चाहे मेल कैंडिडेट है चाहे फीमेल कैंडिडेट है, दोनों ही वैकेंसीज के लिए एलिजिबल हैं, दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर हम एप्लीकेशन फ़ी की बात करें, अगर आप रिजर्व कैंडिडेट है जैसे एससी या एसटी कैंडिडेट, तो आपको 250 एप्लीकेशन की फ़ी पे करनी है। ऑनलाइन ही आपको पे करनी है। जब मैं आपको प्रॉपर स्क्रीन पर लेकर जाऊंगी ना, बताऊंगी कैसे आपको अप्लाई करना है, तब मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी किस तरीके से फ़ी भी पे करना रहेगा। इसके अलावा जो अनरिजर्व कैंडिडेट है जैसे कि जनरल या फिर ओबीसी कैंडिडेट, उनके लिए यहाँ पे 500 एप्लीकेशन की फ़ी रहने वाली है।
उसके अकॉर्डिंगली ही आपको इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना है। अप्लाई तो आपको ज़रूर करना चाहिए because ये कोई टेम्प्रेरी बेसिस जॉब नहीं है, परमानेंट Government Job है, तो अप्लाई तो करना ही है आपको, ठीक है, चाहे मेल कैंडिडेट है चाहे फीमेल कैंडिडेट है। सो इसके लिए अप्लाई लिंक भी एक्टिवेट किया जा चुका है। ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट ही एलिजिबल रहते हैं और अप्लाई इन वैकेंसीज के लिए कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे वैकेंसी कौन सी आई है, मतलब कौन सी पोजीशन के लिए है, उसकी बात करें तो जूनियर असिस्टेंट मतलब जूनियर सहायक की वैकेंसीज हैं जो इसमें आउट की गई हैं। तो ऑफकोर्स इसमें आप में से सारे कैंडिडेट एलिजिबल रहने वाले हैं और अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। अगर यहाँ पे हम नेक्स्ट बात करें एज लिमिट की, इसमें आपको वैसे तो रिलैक्सेशन भी मिल रहा है, जैसे ओबीसी को तीन साल का, एससी को पाँच साल का एंड अदर्स को एज पर नॉर्म्स इसमें रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। नेक्स्ट हम इसमें बात करते हैं क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है। प्रॉपर स्क्रीन पर चलकर मैं आपको लेके बताऊंगी क्या क्या एलिजिबिलिटी है, किस तरीके से आपको इसके लिए अप्लाई करना रहेगा। एज लिमिट मैंने आपको रिलैक्सेशन बता दिया, इसके लिए एस सी एस टी के लिए अलग रहेगा, रिजर्व के लिए अलग रहेगा। इसके अलावा जो अलग अलग कैटेगरी है, फिजिकली हैंडीकैप कैंडिडेट में अलग अलग कैटेगरी, उनके लिए अलग रिलैक्सेशन इसमें रहने वाला है। वैसे अगर बेसिक एज लिमिट की बात करें, आपकी एज है मिनिमम 18, मैक्सिमम 30 32 तक है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई लिंक एक्टिवेट हो चुका है, जो मैं आपको अब स्क्रीन पे चलकर बताऊंगी किस तरीके से अप्लाई इसके लिए आपको करना है। बाकी चीज़ें हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो अप्लाई के लिए आपको क्या करना है, मैंने आपको इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करेंगे, नया इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा।
जो मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है उस पर क्लिक करने के बाद आप सीधा आ जाएंगे हमारी ऑफिशियल साइट पे, जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अब यहाँ पे आप ध्यान से समझिएगा कैसे आपको अप्लाई करना होगा, क्या क्या यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स है, क्योंकि सारी चीजें आपकी इसी पे डिपेंड करती है। तो आपने वीडियो को ध्यान से समझना है, ध्यान से देखना है, ठीक है। और चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना सबसे पहले, एंड बेल आइकन को प्रेस करना ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करें यहाँ पे लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में, जो कि आपकी Supreme Court की बिल्कुल नई वैकेंसीज है। आप देख पा रहे हैं Supreme Court ऑफ इंडिया की तरफ से वैकेंसीज आई हैं, जहां पे इन्होंने ऑल इंडिया कैंडिडेट को इन्वाइट किया है। अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं जो भी एलिजिबिलिटी को फुलफिल करते हैं। तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी है आपके लिए यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे हम बात करें सैलरी के बारे में, तो यहाँ पे जो आपकी पर मंथ के अकॉर्डिंगली सैलरी है वो आपकी यहाँ पे रहने वाली है एटी थाउजेंड। जी हाँ, एटी थाउजेंड आपकी यहाँ पे सैलरी है। आप ऑल इंडिया से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, चाहे मेल कैंडिडेट हो चाहे फीमेल कैंडिडेट हो, दोनों ही यहाँ पर एलिजिबल एंड वैकेंसीज के लिए दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। Supreme Court ऑफ इंडिया की ये जो वैकेंसीज आई हुई हैं, यहाँ पे आप किसी भी लोकेशन से बिलोंग करते हैं अप्लाई कर सकते हैं। नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। अप्लाई मोड के बारे में अगर हम बात करें, इन वैकेंसीज के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा, कोई भी अदर प्रोसीजर या फिर अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है, ठीक है। तो आपको जल्दी से जाकर इसके लिए अप्लाई करना है। आप ध्यान से समझिएगा यहाँ पे कौन कौन अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पे मेल एंड फीमेल दोनों एलिजिबल है वैकेंसीज के लिए, दोनों ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे सैलरी आप देख पा रहे हैं एटी थाउजेंड तक आपकी यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। मैक्सिमम एज आपकी थर्टी टू तक भी आप अप्लाई यहाँ कर सकते हैं। क्लर्क की पोजीशन के लिए ये वैकेंसी है जो आई हुई है, क्लर्क के एज अ क्लर्क आप यहाँ पे ज्वाइन करने वाले हैं। यहाँ पे आपका देखिए रिटन एग्जाम हो सकता है, उसके बेसिस पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग हो सकती है, या आपकी आपकी इंटरव्यू भी हो सकती है। अगर यहाँ पे बात करें एप्लीकेशन फ़ी के बारे में तो आपके यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ फी रहने वाली है। इंटीमेशन के कोई चार्जेस यहाँ पे नहीं है, ठीक है। आप किसी भी कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी आपके सामने है जो कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ रहने वाली है, आपको ऑनलाइन ही पे करनी है। Debit card, credit card, net banking से आप पे कर सकते हैं। यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो आपने ग्रेजुएशन की हुई है, रेलेवेंट सब्जेक्ट में आप अप्लाई कर सकते हैं। इधर पहला जो आपको लिंक मिलता है ये नोटिफिकेशन पीडीएफ का मिल जाता है, इधर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे लेटेस्ट वैकेंसीज को चेक कर सकते हैं जो इसके अलावा आई हुई है। ये लास्ट वाले दोनों लिंक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ ध्यान से समझिएगा नोटिफिकेशन कैसे रीड करना है। पहले लिंक पर क्लिक करेंगे, नोटिफिकेशन पीडीएफ आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इस नोटिफिकेशन को यहाँ पे आप अच्छे तरीके से रीड कर सकते हैं। अब सेकेंड वाला अप्लाई का लिंक आपको मिलता है, यहाँ पे अप्लाई पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको देखिए इन्होंने मेंशन किया आपको यहाँ क्लिक करके लॉगिन करके अप्लाई करना है। जिन्होंने ऑलरेडी लॉगिन यहाँ पे किया हुआ है, ठीक है, वो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। आपको पहले लिंक पे क्लिक करना है अप्लाई के लिए। अब यहाँ पे देखिए मैं स्क्रीन थोड़ा जूम कर देती हूँ, आपको और क्लियरली दिख पाएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए क्या करना है, अपना नेम लिखना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है, ईमेल आईडी अपना लिखना होगा और यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी जो भी आप मेंशन कर रहे हैं, जीमेल पे है तो जीमेल आपको लिख देना, अपना नाम मेल आईडी लिख के। उसके बाद यहाँ पे री एंटर करना है अपनी ईमेल आईडी को, पासवर्ड लिखना है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको गाइडलाइंस जो है देखने को मिल रही है, वो आप यहाँ पे पहले इस यहाँ पे क्लिक करके रीड जरूर करना है, क्योंकि नॉर्मली कैंडिडेट इस चीज़ों को इग्नोर करते हैं जहाँ पे उन्होंने गाइडलाइन मेंशन की होती है, ठीक है। तो आपको ये पहले सबसे पहले रीड करनी है, ये तो येस नो पे क्लिक करके आप सबमिट पे क्लिक कर देना। उसके बाद अगेन आपके पास नया इंटरफेस ओपन होगा, वहां पे आपको अपने फादर नेम लिखना है, क्वालिफिकेशन, ठीक है, कौन सी लोकेशन से आप अप्लाई करें, जो जो डिटेल्स आपसे मांग रहा है एज it is वो आपको फिल करते जाना है। सबमिट पे क्लिक कर देना, फी पे करने को बोलेगा, फी पे कर देनी है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ अप्लाई कर पाएंगे। तो जैसे जैसे मैंने आपको बताया वैसे वैसे आपको इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना है supreme court ऑफ इंडिया के लिए, ठीक है।
तरीके से अप्लाई करेंगे कोई प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं आने वाली है। अब नेक्स्ट इसमें बात आती है सिलेक्शन प्रोसीजर की। जो जो मैंने आपको स्टेप बताई है ऐसे ही आपको इसके लिए अप्लाई करना है। उसके बाद इसमें जब आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाती है उसके बाद आपका इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर की अगर बात करें, रिटन एग्जाम होगा, उसके बेसिस पे आपकी इसमें सिलेक्शन होने वाली है। अब यहाँ पे बात आती है कि काफ़ी सारे कैंडिडेट के कमेंट्स ये भी आ रहे थे कि क्या इसमें हर कोई अप्लाई कर सकता है। ऐसा नहीं है, इसमें एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। आपने ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में पास आउट की है, आर्ट, साइंस, कॉमर्स, किसी भी मतलब किसी भी डिसिप्लिन में आप एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। लिंक मैंने आपको इसका डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया है। मॉर्निंग में मैंने आपको बताया पोस्ट ऑफिस की मैंने एक लेटेस्ट अपडेट है, उस वीडियो को ज़रूर से चेक करना। सेकंड नंबर पर आपको वो वीडियो मिल जाएगी, कम्युनिटी टैब में भी मैं आपको उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, सो उसको भी चेक आप ज़रूर से करना। बाकी चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.